आज का हमारा फीचर है बढ़ती जनसंख्या दर। सबसे पहले फीचर लेखन का आशय समझ लेते हैं। तो फीचर लेखन का मुख्य आशय होता है मनोरंजनपूर्ण समाचार। फीचर में मनोरंजन का स्थान पहला है, समाचार और सूचना का दूसरा। तो हमारा आज का फीचर है बढ़ती जनसंख्या दर और घटती सुविधाएँ। इसमें दिल्ली में मेट्रो क्या आई, दिल्ली वासियों की बाछें खिल गई। साफ सुथरी सीटें, पाँच पाँच मिनट पर मेट्रो का आना जाना, वातानुकूलित डिब्बा, न ट्रैफिक का झंझट और ना ही लेट लतीफ़ी का डर। टिकट के लिए मासिक पास हो तो सीधे एक्सीलेटर पर चढ़े और पहुँच गए प्लेटफॉर्म पर। सबको लगा कि मेट्रो हमारे लिए स्वर्ग का द्वार है, अब आना जाना बिल्कुल आसान हो गया है। पर आज आज मुझे कोई मेट्रो की सवारी करने को कहे तो पसीना छूट जाता है। मेट्रो स्टेशन ना हुआ कोई दशहरा मैदान हो गया, भीड़ ही भीड़, रास्ते में भीड़, एक्सीलेटर पर भीड़, प्लेटफॉर्म पर भीड़। भीड़ की इतनी तहें हैं कि उनमें खड़ा होना कुचले जाने का भय पैदा करता है। फिर मेट्रो आती है तो दृश्य बहुत भयावना हो जाता है। मेट्रो के अंदर उससे भी अधिक भीड़ जमा है। उतरने वाले उतरे नहीं कि चढ़ने वाले चढ़ने को बेताब, बेकरें भी तो क्या। पीछे से धक्का आता है जो उन्हें अंदर की ओर धकेल देता है और भीतर के लोग बिल्कुल ठसाठस भरे पड़े हैं। जाएं तो जाएं कहाँ। मेट्रो का सुखद सपना उड़नछू हो चुका है। ना सड़कों की कमी, ना रेलों की, ना बसों की और ना कारों टैक्सियों की, परंतु फिर भी आने जाने की परेशानी है। कारण क्या है? कारण हम सोच रहे हैं कि कारण है जनसंख्या का दबाव। जितनी बसें, टैक्सियाँ, मेट्रो, रेलें बढ़ती हैं, उससे भी अधिक यात्री बढ़ जाते हैं। स्कूल बहुत हैं किंतु बच्चों को प्रवेश नहीं मिलता है। बाजार बहुत हैं किंतु पांव रखने को जगह नहीं मिलती है। कारें बहुत हैं किंतु पार्किंग नहीं है। ज़मीन की कमी नहीं है किंतु घर कम हैं। जनसंख्या अधिक होने के कारण लोगों को ना भूतल पर मकान मिलता है और ना ही छत मिलती है। खुली हवा, धूप और हरियाली से दूर हो गया है आज का आदमी। इस सब का एक ही कारण है, बढ़ते हुए बच्चे। भारत में यह समस्या सभी हदें पार कर चुकी है। यदि आगे बच्चों की जन्म दर को नहीं रोका गया तो हो सकता है रहने के लिए चांद या मंगल ग्रह पर ठिकाना खोजना पड़े। इसलिए अच्छा है कि अपनी जनसंख्या को ही नियंत्रित कर लिया जाए। Thank you for watching.